हेलो एवरीवन, आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है संडे के स्पेशल एपिसोड में, जहाँ आपके सवालों को मैं लेकर आती हूँ जवाब के साथ। आज के कुछ महत्वपूर्ण सवालों को मैं कवर करूंगी जो कि बहुत नए हैं, बहुत यूनिक हैं और बहुत ज़्यादा परेशान करने वाले हैं। नेचुरल, बिल्कुल आसान और इफ़ेक्टिव रेमेडीज़ आप लोगों के लिए प्रस्तुत हैं। आशा करती हूँ कि आप हमारा थर्सडे का जो आयुर्वेदा स्पेशल एपिसोड है उसको एंजॉय कर रहे हैं। आयुर्वेदा का जो प्राचीन नॉलेज है वो महिला स्वास्थ्य के लिए क्या है और किस तरह से आप उसका लाभ उठा सकते हैं, वीडियोस देखें और उसका लाभ उठाएं। आज का सबसे पहला सवाल निक्की यदुवंशी का है, जिसमें इन्होंने बताया है कि इनको वेट लॉस नहीं करना है क्योंकि ये lean PCOD से सफ़र कर रही हैं और इनको सोल्यूशन चाहिए। PCOD चार तरह के होते हैं, स्पेशली lean PCOD उसमें से एक प्रकार का है। lean PCOD में आपको सबसे ज़्यादा जिस टॉपिक पे काम करना होता है वो है इंसुलिन रेजिस्टेंस। इंसुलिन रेजिस्टेंस के लिए आप थोड़ी मात्रा में दालचीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। वॉक, जी हाँ, फिजिकली एक्टिव रहना, थोड़ा वॉक करना, सप्लीमेंट्स लेना बहुत आसानी से आपकी कंडीशन को इम्प्रूव कर देता है और आपको कंसीव हो सकता है। तो सप्लीमेंट्स लें। इंसुलिन रेजिस्टेंस के लिए जो हमने डाइट बताई है, कॉम्प्लेक्स कार्ब्स को शामिल करें, सिंपल कार्ब्स को आप बिल्कुल छोड़ दें, प्रोटीन और वेजिटेबल रिच आप डाइट का सेवन करें। आज का दूसरा सवाल है अभिलाषा चौहान का। इनका कहना है कि 15 डे हो गए हैं, पीरियड स्टॉप नहीं हो रहा है, रुक रुक कर क्लॉट्स भी पास हो रहे हैं। इससे पहले इनको 2 डेज ही पीरियड रहता था, सो प्लीज़ सोल्यूशन बताएं। सबसे पहले आपको मैं ये सलाह दूंगी कि आप जो अभी बता रहे हैं इंस्टेंट आइडियाज़ उनको ज़रूर फॉलो करें, क्योंकि वो होम रेमेडीज़ हैं, डाइट थेरेपी से हम आपको इलाज बताते हैं, लेकिन आप डॉक्टर से ज़रूर टेस्ट कराएं। डेफिनेटली थायराइड, PCOD या हार्मोनल इम्बैलेंस की कोई कंडीशन आपको परेशान कर रही है तो उसको गहराई से समझना बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें, लेकिन इमीडिएटली आप गोंद कतीरा लें, उसको भिगोएं, एक ग्लास पतली छाछ लेनी है आपको, गाढ़ी नहीं होनी चाहिए, फैट नहीं होना चाहिए। 2 चम्मच गोंद कतीरा ऐड करें, सुबह खाली पेट और शाम को खाली पेट लेना है। खाना ऐसा खाना है जिसमें तेल मिर्च बहुत कम हो, पेट भारी ना हो आपका खाना खाने के बाद। जिस चीज़ से आपको गैस बनती है उसको बिल्कुल अभी रोक दीजिए। हरे मिर्च लाल मिर्च दोनों ही रोक सकते हैं यहाँ पर भी, जिससे कि एक बार ब्लीडिंग बंद हो सके। अगला मैसेज है रीता जी का, जिन्होंने कहा है कि उनको ओवरीज में सिस्ट है, राइट ओवरी में सिस्ट है और वो उसका समाधान चाहती हैं। तो हमारी रसोई है ना, जादू से भरी हुई है। रसोई की कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें उसको ठीक कर सकती हैं, जैसे कि आंवला, जो सर्दियों में बहुत अच्छी मात्रा में आपको मिल जाते हैं, फ्रेश आंवला मिल जाएगा आपको, प्रिजर्वेटिव या packaged items, juice powder use भी नहीं करना पड़ेगा। आंवला मोरिंगा लें, उसमें थोड़ी सी हल्दी मिलाएं, एक गिलास गुनगुने पानी में इन तीनों चीज़ों को ऐड करें। एप्पल सिडर विनेगर खाना खाने से आधे घंटे पहले आप एक चम्मच एक गिलास पानी में ले सकती हैं। इसके अलावा ड्राई फ्रूट्स, नट्स को यूज़ करना है। कपालभाति आप कर सकते हैं। खाने में सब्जियां ज़्यादा यूज़ करनी है, डेयरी प्रोडक्ट्स कम लें, बटर मिल्क ले सकते हैं, मिल्क का यूज़ आप कम करें। हमारा अगला सवाल है एग क्वालिटी इशू पर।
इनको मिस्ड abortion होता है, हार्ट बीट नहीं आती है, इसलिए आईवीएफ का सजेशन दिया गया है। आईवीएफ के लिए आप तब जाएं जब नेचुरली आप पूरी तरह हार जाएं, लेकिन सबसे पहले आपको नेचुरली ठीक करना है। हार्ट बीट ना आना कई रीज़न से होता है, लेकिन आज के समय को देखते हुए ज़्यादातर ये अंडे की क्वालिटी की वजह से होता है। तो ऐसे में हमारा एग क्वालिटी डाइट प्लान का स्पेशल वीडियो है और शायद वो आप ही के लिए है, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखें, उसके अकॉर्डिंग अपना खान पान करें, अपने डॉक्टर से सलाह लें कि एग क्वालिटी सप्लीमेंट्स ये ये होते हैं, अपने मुताबिक आपके लिए सही सप्लीमेंट वो सजेस्ट करेंगे। तो सप्लीमेंट्स भी लीजिए, फॉलिक एसिड बहुत ज़रूरी है और साथ ही डाइट प्लान को फॉलो कीजिए। डेफिनेटली दो से तीन महीने में बहुत अच्छे इंप्रूवमेंट होंगे। हमारा अगला सवाल है unexplained infertility के ऊपर। इसमें इन्होंने बताया कि इनका एम एच हाई है, unexplained infertility है। तो आज के समय को देखते हुए जो कंडीशंस हैं प्रिवेलेंट unexplained infertility के कारण है तनाव, खान पान पे होने वाला बदलाव, ये बहुत ज़्यादा प्रभावित कर रहा है और ये बहुत बड़ा रीज़न है unexplained infertility का। बढ़े हुए एम एच को कम किया जा सकता है, आप अपने डॉक्टर से मिलें। अगर अभी तक आपने फॉलोअप नहीं लिया है, डॉक्टर से कंसल्ट नहीं किया है, तो एक बार ज़रूर कंसल्ट करें, क्योंकि आपको कुछ सप्लीमेंट्स की ज़रूरत है। कुछ सप्लीमेंट बहुत ज़रूरी हैं, फॉलिक एसिड, आयरन और कुछ मिनरल जैसे कि जिंक, सेलेनियम, क्रोमियम, कॉपर आदि, जिससे कि एग की क्वालिटी बहुत अच्छी हो, ओव्यूलेशन समय से हो सके, एग अच्छी क्वालिटी का बने। इसके अलावा तनाव ना हो, इसके लिए थोड़ा फिजिकली एक्टिव रहें, जिससे आपके एंडोर्फिन्स बढ़ें और आप स्ट्रेस में बिल्कुल भी ना आए। कई बार ऐसा होता है कि जीवन की और किसी चीज़ का नहीं, लेकिन कंसीव नहीं हो रहा, हर महीने डेट कैलकुलेट कर रहे हैं और इस वजह से भी हमको स्ट्रेस होता है और इसे हम पहचान नहीं पाते, डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते। सो unexplained infertility बिल्कुल ठीक हो सकती है, आप अपना अप्रोच को करेक्ट कर लें। आशा करती हूँ हमारे ढेर सारे व्यूवर्स को अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिला होगा। अगर अभी भी आपके कुछ सवाल रह गए हैं तो हमें नीचे कमेंट सेक्शन में लिखें, डेफिनेटली हम कोशिश करेंगे कि उसको अगले एपिसोड में शामिल किया जाए। Thanks for watching.